શ્રીમત્સદ્ગુણશાલિनं जिदजिदे व्याप्तं च दिव्याकृतिं जीवेशाक्षरमुक्तकोटिसुखदं नैकावताराधिपं ज्ञेयं श्रीपुरुषोत्तमं मुनिवरैवेदादिकीर्त्यं विभुं तन्मूलाक्षरयुक्तमेव सहजानन्दं च वंदे सदा। જેની અમૃતવાણી તો વૈરઈ સાક્ષાત મહિમા રૂપે જેની બ્રાહ્મી સ્થિતિ અહોલી ન કરે શું ભવ્ય અક્ષરપદે. શરણાગત નિજ અલ્પ જીવ સહુના શ્રેયાર્થે તત્પર રહે. કાકા સ્નેહલ સિંધુ દિવ્ય વિભુને હૈયો તો વંદન કરે. સહજાનંદ સ્વામી મહારાજની જય, અક્ષર પુરુષોત્તમ મહારાજની જય, પ્રત્યક્ષ ધામ ધામી મુક્તોની જય જય જય. ગુરુ હરિ કાકાજી મહારાજ, ગુરુ હરિ પપ્પાજી મહારાજ, બંધુ બેલડી શતાબ્દી મહોત્સવની आज के आनंद की जय जय जय। સર્વ ગુણાતીત સ્વરૂપોની જય જય જય। एक मिनट धुन करते हैं हाँ पहले। स्वामी नारायण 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 नारायण। हे महाराज, हे स्वामीनारायण भगवान, सर्वोपरि स्वामीनारायण, सर्वोपरि स्वामीनारायण, सर्वोपरि स्वामीनारायण, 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 स्वामीनारायण। નારાયણમ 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 નારાયણ નારાયણમ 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 નારાયણ નારાયણમ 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 નારાયણ નારાયણમ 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 નારાયણમ. સહજાનંદ સ્વામી મહારાજ.
Akshar Matt. लास्ट टाइम बहुत सारी बातें हुई, वसी भाई ने आज भी थोड़ा शॉर्ट में सब बताया। अक्षर मत जनरली वो जागा स्वामी की बातों में जो सब बताया है, सब आचार्य, बहुत आचार्य हो गए, और उसमें जो ये पांच आचार्य की बात जो बताई, वो उसने अपना अपना मत प्रस्थापित किया। हर एक को जो भी सत्य लगता है उनको एस्टेब्लिश कर देते हैं। इसी तरह से पहले बोला कि पहला जो मत हुआ वो अद्वैत मत। अद्वैत मीन्स नो द्वैत, नो ड्यूअलिटी, मीन्स वन, अद्वैत। ब्रह्म सत्य है और जगत मिथ्या है, that is अद्वैत। खाली एक ही भगवान है, सब जगह में ब्रह्म ब्रह्म ब्रह्म। और वही बात अद्वैत मत में बताई है शंकराचार्य ने। सबसे पहला मत वो शंकराचार्य ने ये एस्टेब्लिश किया कि બ્રહ્મને જાણતા નથી એટલે દુઃખ આવે છે, બ્રહ્મને સમ્યક જાણવાથી મુક્તિ મળે છે, આત્માને બ્રહ્મ એક જ છે, पूरा विश्व वो ईश्वर, जीव और शिव एक, ऐसा जो सब मत वो शंकराचार्य ने एस्टेब्लिश किया, मगर फिर भी उसमें अद्वैत दो है, ऐसा हुआ। तो बाद में आए रामानुजाचार्य, उसने विशिष्ट अद्वैत, अद्वैत मगर विशिष्ट अद्वैत बनाया। विशिष्ट अद्वैत ये बनाया कि तीन भेद, तीन तत्व, तीन भेद बताया, जीव ईश्वर माया। मीन जीव और ईश्वर अलग अलग है, इसी तरह से भेद अद्वैत दोनों एक है, वो उसको मान्य करा, मगर फिर भी उसमें द्वैत है, ऐसा करके वो विशिष्ट अद्वैत मत बनाया। और उसमें विशिष्ट अद्वैत मत क्या बनाया कि ईश्वर ही सब कुछ है, अद्वैत है। विशिष्ट अद्वैत वो बताया कि ईश्वर सब कुछ है, सर्वव्यापक है, सर्वशक्तिमान है, और ब्रह्म वो विष्णु और नारायण का दूसरा नाम है, ऐसा करके ઈશ્વરના સત્ય જ્ઞાનથી મોક્ષ મળે છે, ऐसा सब बता के अद्वैत, उससे अद्वैत होता है। भगवान का सत्य ज्ञान होता है तो उसके साथ वन हो जाते हैं। इसी तरह से उसने विशिष्ट अद्वैत बनाया, अद्वैत को जरा मॉडिफाई किया। उसके बाद में आए विशिष्ट अद्वैत के बाद में द्वैताद्वैत, द्वैत और अद्वैत दोनों।
तो दो तत्व आया, द्वैत भी है मगर अद्वैत है। तो वो जो बताया वो निम्बर का, निम्बार्काचार्य ने बताया, और उसने थोड़ा और सुपरफाइन किया कि ब्रह्म है ना वो सुपर पावर है, सबसे सुपर पावर, और वो ही ब्रह्मांड का सर्जक है। और મૂળ પરમેશ્વરમાં જીવ અને જગતના સૂક્ષ્મ તત્વ સમાયેલા છે। भगवान में ही सब तत्व समा हुआ है। तो द्वैत है, जगत अलग है, ब्रह्म अलग है, वो द्वैत, मगर द्वैताद्वैत वो अद्वैत कैसे है? तो कि जो जगत है, जो दूसरा तत्व है, जीव तत्व है, वो स्वतंत्र नहीं है, उनका कंट्रोलर भगवान है। और वो करके उसने वो अद्वैत भी बताया और द्वैत, द्वैताद्वैत वो मत समर्पित किया। मीन्स भगवान की इच्छा के ऊपर वो सब अवलंबित करता है, इसी तरह से बताया, और वो द्वैताद्वैत मत बताया। उनसे भी आगे मध्वाचार्य ने वो द्वैताद्वैत भी नहीं, विशिष्टाद्वैत भी नहीं, अद्वैत भी नहीं, मगर उसने केवल द्वैत मत दो दो बताया। तो उसको तत्ववाद कहते हैं, फिलोसॉफी कहते हैं, इसी तरह से सब कहते हैं, मगर ब्रह्म और आत्मा वो दो अलग तत्व है, ऐसा करके उसने ये स्पेसिफाई किया। वो ज़्यादा नियरर हुआ, ऐसा करके सनातन मुक्ति માટે भक्ति मार्ग છે। जगत ने ईश्वर दो अलग अलग तत्व है और उसमें दो पार्टी है, वो अलग ही तत्व है, ऐसा समझाया। और उनसे भी आगे बाद में वल्लभाचार्य ने शुद्ध अद्वैत मत किया। वो द्वैत अद्वैत द्वैत मत था, उसमें शुद्ध अद्वैत वो मत का स्थापन किया। और शुद्ध अद्वैत मत में क्या है कि मन, वो जीव, जगत, ईश्वर, ये संबंधी ये पद का निराला है, अलग है। शुद्ध जीव, जीव है अलग है, शुद्ध अद्वैत, मगर वो शुद्ध अद्वैत कभी है जीव और ईश्वर, जब भी जीव प्योरीफाई हो जाता है तो उनसे अद्वैत होता है, और जीव ऐसे प्योरीफाई नहीं होता है विदाउट भगवान की अनुग्रह शक्ति के सिवा। वो बताया, मीन्स भगवान की अनुग्रह शक्ति होनी चाहिए, ईश्वर की अनुग्रह शक्ति होनी चाहिए, तभी वो प्योरीफाई होएगा। उनकी वो बताया कि भगवान की कृपा के सिवा, भगवान की उसका आशीर्वाद के सिवा, अनुग्रह के सिवा वो नहीं हो सकता है। ऐसा करके उनको ऐसा बोलते हैं भगवान की पुष्टि होनी चाहिए जीव के साथ में, इसलिए उसको पुष्टि मार्ग भी ऐसी तरह से कहा है। अभी भगवान स्वामीनारायण ने क्या किया? भगवान स्वामीनारायण ने जो वसी भाई ने बोला अक्षर मत, अक्षर मत, वो बहुत अच्छी तरह से ये जागा स्वामी ने जो अपने उसमें बताया है अक्षर मत। अभी मैं तो पहले पूछता हूँ कि अक्षर मत, अभी इतने सारे मत थे, उसमें अक्षर मत की जरूरत क्या पड़ी? मगर स्वामीनारायण भगवान ने ये सब जो क्लियरिटी नहीं है, जीव कौन, ईश्वर कौन, माया क्या, वो सब ब्रह्म क्या, पर ब्रह्म क्या।
ब्रह्म क्या
और महाराज ने वो पहले ही पांच भेद एस्टेब्लिश हो गए थे।
सब जगह
महाराज आए ना तब भी से वो सबको प्रश्न पूछते, मेरे को ये पांच प्रश्न का जवाब दो। जीव क्या, ईश्वर क्या, माया क्या, ब्रह्म क्या, पर ब्रह्म क्या। ये सब आचार्यों ने ये सब की थोड़ी थोड़ी बात करी, मगर उसमें किसको किसमें ऐड कर दिया और ऐसा करके प्योरीफाई क्लियर विजन नहीं दिया कि जीव क्या, ईश्वर क्या, माया क्या, ब्रह्म क्या, पर ब्रह्म क्या। जो विशिष्टाद्वैत रामानुजाचार्य का भी हमने जो बताते हैं, जिसका उसमें भी तीन ही तीन ही तत्व को, भेद को एक्सेप्ट किया, जीव, ईश्वर और माया। मगर ब्रह्म और परब्रह्म को तो मान्य ही नहीं किया है, मालूम ही नहीं है। क्योंकि ये जो सारा मत, ये पांच पांच मत है, द्वैत मत, अद्वैत मत, विशिष्टाद्वैत मत, उसमें सबसे पहली बात मैं बताऊं ना, तो ये पांचों पांच मत का कोई मूर्तिमान स्वरूप नहीं है,
पर्सोनिफिकेशन
पर्सोनिफिकेशन नहीं है। द्वैत का कोई पर्सोनिफिकेशन बोल सकते, अद्वैत का बोल सकते, विशिष्टाद्वैत का बोल नहीं। मगर महाराज ने जो अक्षर मत दिया ना, वो पर्सोनिफाइड
ब्रह्म और ब्रह्म खुद पृथ्वी पे आए।
पृथ्वी पे आए। और वो जो पृथ्वी पे आए ब्रह्म और परब्रह्म, इसके लिए महाराज ने वो बोला कि what is Brahma, what is परब्रह्म। और महाराज ने पूरी तरह से उसको अच्छी तरह से वो स्पष्टीकरण किया, इसलिए वो अक्षर मत ऐसा करके वो बताया। क्योंकि महाराज खुद अपने साथ अक्षर ब्रह्म को साथ में मानव रूप में लेके आए।
और वो पर्सोनिफाइड बताया कि भाई ये अक्षर और ये गुणातीत, ये अक्षर ब्रह्म, ये जो बात थी ना, इसके लिए महाराज ने ये मत अलग से किया और वो मत जो किया उसके पहचानने के लिए किया।
गुणातीत को पहचानने के लिए किया।
इसलिए जो बताया ना कि स्वामीनारायण भगवान का स्थूल बंधारण, नहीं वसी भाई ने बताया, अच्छी तरह से बताया स्थूल बंधारण, तो मंदिर, शास्त्र, आचार्य, वो सब स्थूल बंधारण बनाए।
आचार्य
उद्धव संप्रदाय को एस्टेब्लिश किया, स्थूल बंधारण। सूक्ष्म बंधारण क्या, तो एकांतिक संत को प्रकट रखा कि भाई ऐसे एकांतिक संत के संबंध में आओ,
एकांतिक धर्म, भागवत धर्म
वो उनका सूक्ष्म बंधारण है। और आध्यात्मिक बंधारण क्या बताया, महाराज सर्वोपरि सर्वाधार सर्व अवतारी सर्व कारण का कारण, वो जो महात्मा वो आध्यात्मिक है।
अवतार
आप महिमा में चले जाओ तो बस और कुछ नहीं चाहिए। हाँ। और अक्षर ब्रह्म जो अक्षर रूप होना, इसको मतलब क्या है कि महाराज बस उनका महात्मा में आप खो गए, वो उनमें और कुछ है ही नहीं, महाराज के सिवा कुछ नहीं है। ऐसा स्वामी की बात में बताया गया है कि गुणातीतानंद स्वामी को ये पूरा जो जगत है, अनेक अनेक ब्रह्मांड वगैरह सब कुछ है, वो जैसे ये बोलते हैं खाली एक गांव में सब मरे हुए पड़े हो गए तो कितनी बास आएगी, वहां कोई रहेगा? ऐसा उनके लिए ये पूरा ब्रह्मांड का वगैरह सब व्यवहार ऐसा है, उनको कुछ उसके साथ पड़ा नहीं है, फिर भी वो इसी तरह से हमारे लिए आए हैं। तो ये बात अक्षर मत की बात ये जो बताई है वो ये पंचाळा सार का वचनामृत में ये सब बताई है। આચાર્ય મહારાજે પૂર્વે થયા જે આચાર્ય તેમણે જ્ઞાન મત સ્થાપ્યા ને તે કરતાં અધિક શ્રેષ્ઠ શ્રીજી મહારાજે પોતાનો અક્ષરમત સ્થાપ્યો તે હવે કહીએ છીએ. જીવાત્મા જ્યારે ધામરૂપ અક્ષરના સાધર્મ્યપણાને પામે છે ત્યારે જ પરબ્રહ્મ પુરુષોત્તમની ભક્તિ ઉપાસનાનો અધિકારી થાય છે અને ધામરૂપ અક્ષર અને અક્ષર મુક્તને પુરુષોત્તમ નારાયણ સાથે શરીર વિશિષ્ટ શરીરી રૂપે પરમ અદ્વૈત ભાવે ઐક્યતા સિદ્ધ થાય છે. માટે આ મતને અક્ષર મત કે પરમ અદ્વૈત મત કહેવામાં આવે છે. इसलिए स्वामी अपना क्या है, जीव, हम जीव है, उससे आगे एक तत्व है वो ईश्वर तत्व है। जीव जैसे जैसे साधना करते हैं ऐसा वो ईश्वर कोटि को प्राप्त होता है।
और ईश्वर कोटि को प्राप्त होता है तो वो क्या होता है? स्वर्गलोक में, इंद्रलोक में ईश्वर कोटि, ऐसा बोलते हैं। तैतीस कोटि देव है। तैतीस कोटि बोलेगा तो थर्टी थ्री कोटि, कोटि बोलेगा तो वो टाइप ऐसा, करोड़ नहीं, कोटि मीन्स टाइप ऐसा।
करोड़ नहीं types types
तैतीस कोटि देवता है तो हनुमान जी भी एक कोटि में आता है, <laughs> ऐसे गणेश जी भी एक कोटि में आता है। इसी तरह से अलग अलग कोटि, तैतीस कोटि देवता है।
various types
ऐसे हम जीव में से ईश्वर कोटि में चले जाते हैं। तो जितना जितना पुण्य बढ़ता है, पुण्य बढ़ता है, पुण्य बढ़ता है, ऐसा वो ईश्वर कोटि में जाता है। मगर ईश्वर कोटि में भी जब भी पुण्य खत्म हो जाता है तो वापस जीव में आ जाता है, वापस जीव कोटि में आता है। वो सर्कल चालू ही रहता है, जीव ईश्वर। वो माया के प्रभाव से वापस जीव कोटि में आता है, वापस ईश्वर कोटि में जाता है। मगर उनसे बाहर जाने के लिए ब्रह्म, वो ब्रह्म कोटि में जाना है, अक्षर कोटि में जाना है।
to go beyond it
और उसके लिए चाहिए कोई अक्षर, पर्सोनिफाइड चाहिए, मूर्तिमान चाहिए, और उसके लिए ये अक्षर ब्रह्म उसकी जरूरत है।
મૂર્તિમાન છે
और वो पृथ्वी पे महाराज लाए। जैसे जैसे अनंत कोटि ब्रह्मांड है, वो हरेक में जैसे बोलते हैं ना, छह निर्गुण स्वरूप है, चार सगुण स्वरूप है, इसी तरह से जो बताया है, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप है।
એડમિનિસ્ટ્રેટિવ સેટઅપ સેટઅપ જરા લગી જરા
अभी समझो दिल्ली में प्राइम मिनिस्टर है तो उन ये बम्बई का जो गवर्नर है या तो जो चीफ मिनिस्टर है, वो उनके पास जाके प्रार्थना करेंगे, भाई हमारे गांव में आओ, आप टॉप हो, ऐसी तरह से आओ, पधारो।
ચીફ મિનિસ્ટર આવો પ્લીઝ
तो ऐसा बोलते हैं ना कि महाराज को ऐसी ब्रह्मा ने, वैराट नारायण ने कितना सालों तक प्रार्थना करी, દોઢ પહોર સુધી, तभी भगवान पृथ्वी पे आए।
વૈરાટ નારાયણને પ્રાર્થના કરી અને દોઢ પહોર પચાસ સાલ દોઢ ત્યારે આવ્યા ત્યાં જીવ
तो कहना क्या है, <laughs> तभी तो भगवान पृथ्वी पे आए।
વાહ વાહ
और પ્રકૃતિ પુરુષ થકી ઉત્પન્ન થયા જે આકાર માત્ર તે સર્વ માયિક અને નાશવંત છે અને ભગવાન તો દિવ્ય અને અમાયિક છે. માટે ભગવાન, તેનું ધામ, તેના મુક્તો, તેનું સુખ એ સર્વ પ્રકૃતિ પુરુષ પર્યંત જે કાંઈ છે તે સર્વથી અતિશય જુદું અને વિલક્ષણ છે.
વેગળું
हम कहते हैं ना कि भाई हम भगवान के संबंध में आए, ऐसे गुणातीत स्वरूप के संबंध में आए, तो हमेरा जो स्टेटस है वो अलग है।
भक्तों दिव्य
भगवान और भगवान के ऐसे संतों के प्रगट स्वरूपों के संबंध में आए तो हम मुक्त बने, उसके बिना तो नहीं आ सकते। तो बोलते हैं ना कि ये माइक है, વિલક્ષણ है। એમ ધામ ધામીને મુક્તનું સાદસ્યપણું અન્યની સાથે થઈ શકે એમ જ નથી। जगत के जीव के साथ आपका कोई कंपैरिजन हो ही नहीं सकता है।
कंपैरिजन नहीं कर सकते।
इतना ये पावरफुल ये है, प्रगट के संबंध में आने से इतना पावर है।
वाह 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 वाह।
तो दूसरा प्रश्न ये आते हैं कि भाई ऐसे मुक्त को पहचाने कैसे कि भाई ये प्रगट के संबंध वाले हैं, ये ऐसे प्रत्यक्ष स्वरूप के संबंध में आए हैं, ऐसे संतों के संबंध में आए हैं, भले वो स्वभाव है, प्रकृति है, जो भी है वो सब कुछ है, मगर फिर भी वो अलग है, वो कैसे पहचाने? तो स्वामीनारायण भगवान ने वचनामृत में बहुत अच्छा उसका प्रसंग बताया है कि जब भी मनुष्य मनुष्य तो सरीखा ही है, दूसरा मनुष्य सरीखा है, अपने को दो हाथ दो पांव दो पांव वो सब कुछ ऐसा है, दूसरे को भी ऐसा है, जगत के जीव भी ऐसे ही तरह से जीते हैं, वो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, सब कुछ बनते हैं, तो वो भी वो अलग है, उनको कैसे पहचाने? तो स्वामीनारायण भगवान ने उनको बहुत सिंपल वे में बताया है। सभा में दो आदमी, दो भक्त बैठे थे, वो बहुत सरीखे थे, एकदम आइडेंटिकल, मीन्स भगो ने मूड़ो, और दोनों सेम थे, एक ही सरीखे थे।
भगवान मूड़ो
तो कोई भी देखे ना तो पहचान नहीं पाते ये भगा है या ये भगा है, क्योंकि दोनों एकदम सरीखा दिखता है, तो कोई भी नहीं पहचान सकते कि भाई कौन भगा और कौन मुड़ा। मगर उनकी माँ पहचान जाती है कि ये भगा है और ये मुड़ा है। <laughs> दोनों सरीखा दिखने के बावजूद भी उनको समझ में आ जाता है। तो बोलते हैं इतना सब आइडेंटिकल होने के बावजूद भी वो दोनों अलग है, वो समझ में आता है। एक सरीखा है तो भी समझ में आता है, इसके साथ ज़्यादा सहवास होएगा तो आप भी समझ में आ जाओगे कि भाई ये भगा है, मुड़ा है। इसी तरह से बोलते हैं, ऐसे जो अक्षर धाम धामी मुक्त हो, ऐसे जो मुक्त है, ऐसे जो अक्षर मुक्त है, उनके साथ में आप रहोगे तो आपको पहचानने में आ जाएंगे ये जगत का जीव है और ये भगवान का है। <laughs>
और तुम्हारा जगत निकल जाएगा, उसके साथ तुम रहोगे।
और तुम्हारा जगत निकल जाएगा। तो ये बात कराने के लिए भगवान ने मूल अक्षर ब्रह्म को पृथ्वी पे लाए और ये अक्षर मत को एस्टेब्लिश किया।
इसके सिवा ये इस इम्पॉसिबल था, हाँ, क्योंकि ऐसे आएंगे नहीं तो समझ में कैसे आएंगे, तो उनके संबंध में आए तो ये हो गया। हाँ, तो ये बात का ये बताया है કે માયિક ને અમાયિકને વિશે સાદસ્યપણું સંભવે જ કેમ? જેમ મનુષ્યને ભેંસ, સર્પ કે ચરકલા કે ગધેડા કે કૂતરા કે કાગડા જેવો કહીએ તો તે ઉપમા મનુષ્યને સંભવે જ નહીં. કેમ જે તે સર્વ મનુષ્ય થકી વિજાતીય છે. इसी तरह से जो अक्षर ब्रह्म के साधर्म्य को प्राप्त किया है वो अलग है, वो विजातीय है, सजातीय नहीं है मनुष्य से। तो इसी तरह से ये जो बात कही वो भगवान ने ये अक्षर ब्रह्म तत्व को लेके आए और ऐसा वरदान दिया कि ऐसे अक्षर ब्रह्म के साथ साधर्म्यपण पामेंगे तो वो परब्रह्म की भक्ति कर सकेंगे। और परब्रह्म की भक्ति उसका दूसरा भी एक बताते हैं भगवान स्वामीनारायण के, जैसे बोलते हैं ना कि મુક્ત અને પુરુષોત્તમ નારાયણની વચ્ચે અક્ષરધામને લાવવાની શું જરૂર છે?
બન ગયા હતા.
वो भी एक प्रश्न आया कि भाई अभी मुक्त है, धाम धामी मुक्त, तो भगवान पुरुषोत्तम नारायण और मुक्त, तो बीच में अक्षरधाम को लाने की क्या जरूरत है?
ભરતભાઈ, આ આ વસ્તુનો રેફરન્સ કાકાજીએ જ્યારે ચંદન ચર્ચા થઈ ને ત્યારે કરેલો કે શાસ્ત્રી મહારાજ કાકાજી કે મળી ગયા તો કે યોગી આવો આવો યોગી, એટલે કે
हम्म, हम्म। यो યોગી, હમ. શાસ્ત્રાનુસાર જે લોકમાં રહેવું હોય તે લોકના પ્રધાન તત્વ પ્રમાણે તે ધામમાં રહેનારાનો દેહ થાય છે. अभी प्रधान तत्व अक्षरधाम, उसके रूप देह होना चाहिए, ऐसा बोला जाता है ना।
अमेरिका में जाएंगे तो अमेरिकन सिटीजन के हिसाब से एक्टिंग करना पड़ेगा।
अक्षर रूप होए बिना आप अक्षरधाम में रह नहीं सकते, रहोगे तो भी वापस, अगर कैसे भी तरह से पहुंच गए अक्षरधाम में तो भी आपको वापस आना पड़ेगा, क्योंकि अक्षर रूप होए बिना वो शक्य नहीं है।
भेज दिया रिपोर्ट
अक्षर रूप होएंगे तो ही आप बन सकोगे, नहीं तो बन ही नहीं पाओगे, ऐसा ये है। तो यहाँ शास्त्रानुसार बोलते हैं जो धाम में रहना है उसके हिसाब से देह होना चाहिए।
વાયુ
વરુણ લોકમાં રહેનારનો દેહ જળ રૂપ હોય છે, क्योंकि वो जल में रहता है तो उसका देह ही जल, जल रूप होता है।
વરુણ વાહ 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 વાહ.
इसी तरह से बोलते हैं सूर्य रूप, સૂર્યલોકમાં રહેનારનો દેહ સૂર્યરૂપ હોય છે, વાયુલોકમાં રહેનારનો દેહ વાયુરૂપ હોય છે. એમ તે તે લોકમાં રહેનારનો દેહ તે તે લોકના તત્વરૂપ ન હોય ત્યાં સુધી ત્યાં રહી શકાતું નથી. તબ તક આપ રહ નહીં પાઓગે વહાં. हाँ?
आपको वापस आना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ रहने का आपका देह ही नहीं है तो कैसे रहोगे। ऐसे बोलेंगे अक्षरधाम में आप रह नहीं पाएंगे जब तक आप अक्षर रूप नहीं होगे, अक्षर के साधर्म्यपणा को नहीं प्राप्त होगे, तब तक इट्स मुश्किल नहीं, वो हो ही नहीं सकते। इसलिए अक्षर ब्रह्म की अनिवार्यता है, वो बताते। આમ જે સનાતન અનાદિ મૂળ અક્ષર બ્રહ્મ છે તેના સાધર્મ્યપણાને મુક્તો પામે છે ત્યારે જ તેમનો અક્ષરધામમાં વાસ થાય છે। तब तक अक्षरधाम में वास होता नहीं है। इसलिए ये अक्षर मत कि भाई अक्षर गुणातीतानंद स्वामी मूल अक्षर ब्रह्म वो मानव रूप में आए और उनके साधर्म्य को प्राप्त करके अनेक ऐसे मुक्त बने।
नहीं और गुणातीत
खाली ऐसी बात नहीं हुई, मगर ऐसे साधर्म्यपणा को प्राप्त किया। जैसे गुणातीत के पास रह के भगत जी महाराज जागा स्वामी अदा, वो ऐसे उनके साधर्म्यपणा को प्राप्त हुए। और क्या हुए होके हुए कि भाई गुणा महाराज स्वामीनारायण भगवान पूर्ण पुरुषोत्तम नारायण अवतार के अवतारी, सर्व कारण के कारण, और उनके रहने का धाम गुणातीत, और उनके रूप वो हुए तो महाराज की सेवा में रहे। तो ऐसा મુક્ત અક્ષરધામમાં અક્ષરના સાધર્મ્યપણાને પામેલ અનંત કોટી મુક્ત છે। बोलो, एक दो बोला, अनंत कोटि मुक्त बताया, अक्षरधाम में प्राप्त हुए हुए अनंत कोटि मुक्त।
बाप रे बाप,
हम एक दो की बात करते हैं, वहाँ अनंत कोटि मुक्त है। और એ સર્વને અક્ષર સંજ્ઞા લાગુ પડે છે, પરંતુ તે સર્વના કારણ સ્વરૂપે વિદ્યમાન જે મૂળ અક્ષર બ્રહ્મ તે તો એક જ છે। इसलिए बोलते हैं महाराज कोई है नहीं और होने हो सकता नहीं है। हाँ। गुणातीतानंद स्वामी को एक बार वड़ताल की सभा में बहुत वो बताया, उसको बहुत ये किया, अपमानित किया, हाँ, कि सब आपको भगवान बोलते हैं, सब आपको भगवान बोलते हैं, आपको भगवान होना है, ऐसा वैसा बहुत सारी बातें करी। हाँ। गुणातीतानंद स्वामी ने शांति से सुन लिया। हाँ। और तभी सुख मुनि वगैरह सब, पवित्रानंद स्वामी वगैरह सब थे। तो गुणातीतानंद स्वामी ने एक घंटा ये सब सुन के बाद में खड़े हो गए
कुर्सी पे खड़े होके बात
और कुर्सी पे खड़े हो गए। नहीं तो इतना अपमान होने के बाद हम कुर्सी पे खड़े नहीं हो जाते। <laughs> हम और भी नीची मुंडी करके बैठते हैं भाई। तो इतना अपमान हुआ, बाद में गुणातीतानंद स्वामी कुर्सी पे खड़े हो गए और बोलते हैं कि भगवान एक स्वामीनारायण, भक्ति धर्म के पुत्र, पूर्ण पुरुषोत्तम नारायण, सर्व अवतार के अवतारी, वो एक ही है और कोई भगवान हो ही नहीं सकता है। ऐसा करके महाराज ने, गुणातीतानंद स्वामी ने सब सभा को बोला। और कोई ऐसा हमें भगवान कहते हैं तो गद्दा है। इसी तरह से उसको ये किया कि कोई हमें भगवान कहे, कहे नहीं सकता है बोलते। मगर बाद में वापस गुणातीतानंद स्वामी ने बताया कि जो शास्त्र में अक्षर की बात लिखी है, मूल अक्षर की बात लिखी है, और वो जो कहा जाता है, जो पुरुषोत्तम नारायण की सेवा में ये मूल अक्षर, वो मूल अक्षर मैं हूं, ऐसा ऑथेंटिकली कुर्सी पे खड़े होके बोला। <laughs> वो कैसे?
हिस्ट्री रिपीट्स.
हाँ, तो भी, तो भी काका जी बोलते नहीं,
काका जी का अपमान हुआ, दो घंटे फायरिंग दिया, काका जी बाहर आके बोले યોગી મહારાજ
યોગી મહારાજ ભગવાન है, યોગી મહારાજ ભગવાન है। આમ જે સનાતન અનાદિ મૂળ અક્ષર બ્રહ્મ છે તેના સાધર્મ્યપણાને મુક્તો પામે છે ત્યારે જ તેનો અક્ષરધામમાં વાસ થાય છે। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि वो बीच में हमारे दिनकर भाई वगैरह सबके साथ में ऐसी बातें हो रही हो कि अक्षरधाम में दो ही चरण की उपासना है, दूसरे जगह में चार चरण की उपासना है, मगर अक्षरधाम में दो ही चरण की उपासना है। उनका रीजन ये है कि महाराज एक ही है बस वहां, और कोई है ही नहीं। बाकी सब अक्षर जो साधर्म्यपणा को प्राप्त होता है वो भी महाराज की ही वो रहता है और कुछ नहीं रहता है उसके अंदर।
અક્ષર એમાં લીન થઈ ગયેલા
तो ये जो बात है वो बहुत गहन बात है। મૂળ અક્ષર બ્રહ્મ એ તો એક જ છે, એવા તો એક પરબ્રહ્મ શ્રી પુરુષોત્તમ નારાયણ છે અને તેથી એ પરમ અદ્વિતીય છે। तो इसी तरह से वहाँ बाद में वो एग्जाम्पल भी देता है, हाँ, कि जो अक्षर ब्रह्म है अनंत कोटि मुक्त है, और अनंत कोटि मुक्त का ये प्रकार है, मगर सबको मालूम है, सब जवेरी सब है, सब जवेरी है, मगर एक डायमंड मिला तो भरवाड़ को लगा ये चलकता पत्थर है, वो जवेरी नहीं था, मगर उसको लगा ये अमूल्य है कुछ, तो उसने बकरी में बांधा। बाद में वो अलग-अलग जवेरी के पास जाते, अल्टीमेटली जवेरी के पास गए तो उसने बोला मेरा सब कुछ ले लो आप, ये खाली डायमंड दे दो।
સુગંધ સારું સો માટે લે
तो डायमंड ले लिया उसने। तो पूरा गांव में हाहाकार हो गया कि आपने ये उनका बाप है नहीं, तो ये लड़के ने सब कुछ उड़ा दिया, सब कुछ गवाया, उसको कुछ पता नहीं चलता है क्या लिया क्या। मगर उसका सेठ जानता था कि मेरा लड़का काबिल है। मगर जब, जब भी सेठ आया उसने बोला, खाना पीना खा के आराम से बैठे, बाद में पूछा आपने लिया क्या? तो जब भी वो डायमंड दिखाया तो सेठ ने क्या बोला,
મફત મેં ले लिया,
मुफ्त में ले लिया है ये। अभी इतना दिया था तो भी बोला मुफ्त में ले लिया। हाँ? कितना महात्मा समझा होगा, हाँ? कितना उसकी परख होगी कि ये क्या है। भगत जी महाराज को जब भी भगवान का ये साक्षात दर्शन हुआ, गुणातीत, गुणातीतानंद स्वामी ने करवाया, साक्षात्कार करवाया, तो भगत जी महाराज ने क्या बोला, ओ स्वामी मैंने कुछ नहीं किया और आपने मुझे न्याल कर दिया। तो भगत जी महाराज ने तो कितना किया था, ऐसा देखेगा तुम, मगर क्या बोला, कुछ नहीं किया। नहीं तो अपनी दृष्टि से हम गिने, चूना खुंदा, उसमें मराला कुत्ता उठाया, ये किया, सबका इतना अपमान सहन किया, सब कुछ किया, मगर उसने बोला कुछ नहीं किया।
मरेला कुत्ता उठाया,
तो इसी तरह से बोलते हैं सेठ ने वो सब, सब जो गांव वाले थे वो क्या बोले, सेठ और दुखरा मूर्ख है, वो लोग स्तब्ध हो गए। अने वो जब भी वो मणि, मणि को शरद पूर्णिमा के रात में एक थाल में रखा, वो चंद्र का प्रकाश उसके ऊपर पड़ा तो बहुत सारे हीरे हो गए उधर। हाँ। तो पूरा थाल भर गया। और जैसे जैसे आगे बढ़ते गए हम, वो हीरा बनते ही गया, बनते ही गया। तो सेठ और दिखरा को मूर्ख बोले थे सब, वो लोग स्तબ્ધ हो ગયે और પોતાની અલ્પ બુદ્ધિને ધિક્કારવા લાગ્યા અને શેઠની અને તેમના દીકરાની માફી માગવા લાગ્યા. એ જોઈને શેઠ કહે કે હે ભાઈઓ, એમાં તમારો દોષ નથી. आप इसी तरह से देखते हो ये सब पागल है, ये क्या अक्षर मत के बारे में बातें करते रहते हैं।
ગાંડાઓ
<laughs> वो मगर वो नहीं है ऐसा, તમારો દોષ નથી, એની કિંમત અમૂલ્ય છે, તે તમે સર્વ જોઈ શક્યા છો. બીજો એક મણી છે, પરંતુ તેની પ્રાપ્તિ તો મહાદુર્લભ લેખાય છે અને એની કિંમત કરવાને કોઈ શક્તિમાન જ નથી.
એથી બી આગળ છે ઓલો ચંદ્રકાંત
ફક્ત એમ જ કહી શકાય કે ये મણી સે વો મણી જ્યાદા બડા હૈ, જ્યાદા અમૂલ્ય હૈ. એમ કહીને આપણે સર્વ માણસોને શેઠે જરેલા મણીમાંથી એક એક મણી આપીને રાજી કરીને વિદાય કર્યા.
લો જાઓ ગિફ્ટ.
એ તો દ્રષ્ટાંત હે, ઉસકા સિદ્ધાંત તો એ છે જે એક મણીને સ્થાને અક્ષર બ્રહ્મ છે.
वो अक्षर ब्रह्म है, अक्षर तत्व। ये तत्व की कितनी इंपॉर्टेंस है, पृथ्वी पे आया मानव रूप में મૂળ અક્ષર બ્રહ્મ, અને એના સાધર્મ્યપણાને પામીને अनंत कोटि मुक्त होते हैं। तो कितना बड़ी बात है। हाँ, हम ऐसे गुणातीत संत के संबंध में आए, उनका कितना बड़ा पावर है, वो हमें उनके रूप बनाएंगे, हाँ, और उसके लिए उसका पूरा ये सब काम कार्यक्रम है। અને મૂળ અક્ષર બ્રહ્મને મુક્તોમાં જે રીતે રહ્યા છે તેમાં પણ અતિ ઘણો ભેદ છે। उसमें भी बहुत बहुत भेद है। हाँ। जैसे हम बोलते हैं ना कि भाई मूल अक्षर ब्रह्म में और मुक्तों में बहुत सारा भेद है, तारतम्य पण है। जितना महात्मा उतना वो वननेस है, मगर महात्मा समझने में जितनी जितनी कसर है, ऐसे समझे कि इलेक्ट्रिसिटी है,
पाँच सौ का बल्ब, चार सौ का बल्ब, पाँच हजार का बल्ब, दस हजार का बल्ब।
500 का बल्ब, 100 का बल्ब, 5000 का बल्ब, प्रकाश अलग अलग है, और वहाँ खाली प्रकाश का ही भेद है, काका जी बोलते थे। हाँ, तो इसी तरह से सभी में जीव, अ, ये का बोलते हैं कि પ્રકૃતિજન્ય સૃષ્ટિ અને સૃષ્ટિના અધિષ્ઠાતા પુરુષો, અવતારો, ઈશ્વરો અને દેવોમાં પરાત્પર પુરુષોત્તમ નારાયણ સાક્ષી રૂપે રહ્યા છે। और वो उनकी व्यापक शक्ति है। तो कहना ये है कि इसी तरह से ये जो मत अक्षर ब्रह्म वो तारतम्यता में मूल अक्षर में रहे हैं और उनके साथ में हमें साधर्म्य जितना जितना प्योरीफाई हो ही जाएगा उतना हमें वननेस होएगी। तो स्वामी ना, गुज-, गुणाती, ये गुणातीतानंद स्वामी मूल अक्षर है, वो बात स्वामीनारायण भगवान ने भी बहुत बार प्रस्थापित की। अभी बाद में वो झगड़ा, ये अक्षर मत, हाँ, वो, वो टाइम से ये एक झगड़ा चलता था कि अक्षर कौन, और स्वामीनारायण भगवान हमेशा बताया कि भाई ये गुणातीत है, वो मूल अक्षर है, तो भी लोगों को मानने में नहीं आता था, और क्योंकि महाराज का ही महिमा नहीं था तो गुणातीत का तो कहाँ होगा। तो गुणातीत का महात्मा भगत जी महाराज, जागा स्वामी, कृष्ण जी अदा ने वो बताया कि ये मूल अक्षर ब्रह्म है, और जिसने जिसने वो माना और इसी तरह से मान्यता करके जीवन जिए वो सुखी हो गए, उसका काम हो गया। तो ये एस्टेब्लिश तो हो गया कि भाई ये मूल अक्षर ब्रह्म है, गुणातीत मूल अक्षर है इसी तरह से, और उनके साधर्म्यपणा को प्राप्त करना है, वो भी एक बात एस्टेब्लिश हुई। तो ये अक्षर मत की बात इसी तरह से बताई है। और यो वो जो मूल अक्षर गुणातीतानंद स्वामी है वो भी बात की जो श्योरिटी मीन्स प्रूफ वो महाराज ने स्वयं कहा, गुणातीत ने भी जैसे ऐसे सभा में उठ के कहा। फिर एक बार सभा बैठी थी और उसमें ये मूल अक्षर के बारे में सब बातें हो रही थी, तभी योगी जी महाराज बैठे थे और कोई भक्त ने भाषण किया कि गुणातीतानंद स्वामी के हायरार्की में शास्त्री जी महाराज जैसे प्रबल ऐसे, ऐसे हुए, शास्त्री महाराज जैसे एकदम जोरदार व्यक्तित्व कि उसने गुणातीत की बात को बहुत आगे बढ़ाया और उनका इतना प्रसार हुआ ड्यू टू शास्त्री जी महाराज। खाली इतना बोल रहे थे तो योगी जी महाराज ने उसको अटकाया।
રાખો રાખો રાખો.
योगी महाराज ने बोला ऐसा नहीं है, नहीं तो शास्त्री जी महाराज का महिमा कहे तो योगी महाराज किसको अटकाएंगे नहीं, मगर ये सिद्धांत की बात आई तो योगी महाराज ने उसको अटकाया। बोलते ऐसा नहीं है, गोपालानंद स्वामी अरे गुणातीतानंद स्वामी मूल अक्षर थे ही, इसलिए उनका आगे बढ़ा है, नहीं के शास्त्री जी महाराज इतने बड़े पावरफुल आए इसलिए उसका बढ़ा है और गोपालानंद स्वामी के उसमें कोई नहीं आए इसलिए उसका नहीं बढ़ा है, ऐसा नहीं है। वो मूल अक्षर थे ही। वो योगी जी महाराज ने वो बात को बहुत ये बताया। अभी ऐसे गुणातीत संत के संबंध में आने से हमारा बहुत बड़ा काम होता है। सबसे बड़ा तो अक्षर रूप होना वो बहुत बड़ी बात है, और ऐसा अक्षर रूप होने के लिए उनको अक्षर मानना वो बहुत कठिन है, ये है। और जागा स्वामी के लेक्चर वो बुक में एक बहुत अच्छी बात बताई है, उसमें जो नागर, हाँ, गुणातीतानंद स्वामी ऐसे मूल अक्षर मूर्ति थे, हाँ નાગર બ્રાહ્મણ, સંવંત ઓગણીસો ને ત્રીસની સાલમાં ધર્મ ધુરંધર આચાર્ય શ્રી ભગવત પ્રસાદજી તથા કોઠારી ગોરધનભાઈ જુનાગઢ પધાર્યા હતા અને સર્વ સંત પાર્ષદ બ્રહ્મચારીને લાધા ભક્તના જ્ઞાનથી ચેતતા રહેવા સૂચના આપવા લાગ્યા કે આ લોકોનું અવળું જ્ઞાન આ સત્સંગમાં પેસી ગયું છે, તેથી વિક્ષેપ થયા કરે છે.
જુનાગઢ में નાગર બ્રાહ્મણ
શ્રી ગુણાતીતાનંદ સ્વામીનો મહિમા તો અપાર છે, પણ તેઓ મહાસમર્થ હતા એમાં કંઈ પણ સંશય નથી, પણ લક્ષાવધિ મનુષ્યને રુચે એમ વાત કરવી એવા શિક્ષાના વચનો સર્વને કહ્યા. આ સાંભળીને કોઈ બોલ્યું કે અમને કહો છો પણ વર તો વાહે રહી જાય છે. ત્યારે કોઠારીએ પૂછ્યું જે વર વળી કોણ? ત્યારે એમણે કહ્યું કે જાગા ભગત.
आप हमको बोलते हो कि गुणातीत का महिमा जरा संभाल के कहो, मगर उसका कहने वाले तो ये जागा भगत है, उसको तो आप कुछ कहते नहीं हो। એટલે કોઠારીએ કહ્યું કે અમને, અમને તો અમે, એમને તો અમે જાણીએ છીએ, એ તો સર્વ પ્રકારે મંદિરના જ છે અને મંદિરનો પક્ષ એમને માથા સાટે છે. લાધા ભક્તના અવળા ઉપદેશથી ફરી બેઠેલા સોરઠના હરિભક્તોને એમણે પા-, વાળીને પાછા મંદિરમાં એણા છે. એ અમારા અનુભવની વાત છે, માટે એના, એમનું કોઈએ નામ દેવું નહીં. એમનું જ્ઞાન તો સર્વદેશી છે. આ શબ્દો સાંભળીને કોઈ બોલી શક્યો નહીં, પણ હવે શું કરવું એનો સ-, અસદભાવવાળા વિચાર કરવા લાગ્યા. जो गुणातीत का इतना महात्मा था वो, वो टाइम में भी इतना एस्टेब्लिश होने के बाद भी नहीं हुआ। हाँ। બીજે દિવસે તેમણે આચાર્યશ્રી તથા કોઠારીને અવળું સમજાવ્યું. बाद में वापस वो कोठारी और आचार्य महाराज के पास गए और उल्टा सीधा बोले, બીજું તો ઠીક, પણ સ્વામીના શિષ્યો સ્વામી જ્યાં નાતા ત્યાં ચોકડી છે ને એને પગે લાગે છે और वहां धूप अगरबत्ती करते हैं। बोलते इतना महिमा समझते, इतना तो नहीं समझना चाहिए ना कि स्वामी जहाँ नहाते हैं वो चौकड़ी है, उधर भी बोलते हैं धूप अगरबत्ती करते हैं, वहां पाँव पड़ते हैं। ये तो तुम, वो तो तुम अटकाओ, हाँ, वो तो बंद कराओ, कितना खराब लगता है। बोलते ये चौकड़ी में ऐसा करते हैं। बोलते हैं હવે કાગનું બેસવું ને તાડનું પડવું એ મુજબ એ દિવસે માધા નામે પાળાના પગે વાગ્યું હશે. वो कोई पाड़ा था उसको पाँव में लगा था. તે છાણું લઈને રાતે ચોકડી પાસે એક કોરે બેસીને પગે શેકતો હશે. और वो चौकड़ी के पास रात को वो छाણા को गरम करके उसका सेक कर रहा था.
શેક કર
તો એને દૂરથી બતાવ્યું, वो सेक तो धुआं उड़ता है, थोड़ा अग्नि दिखता है, दिखाई पड़ता है।
देखो धूप बत्ती की
तो आचार्य महाराज को बताया, देखो वो चौकड़ी है ना, अभी भी चौकड़ी है वो, वहाँ रखी है वो, अभी भी चौकड़ी है। દૂરથી બતાવીને કહ્યું, જુઓ અમે ખોટું કહેતા હોય તો ત્યાં ધૂપ થાય છે. अभी रात का समय था, धुआं हो रहा था, थोड़ा अग्नि दिखाई पड़ रहा था, और उसने बताया कि देखो देखो अभी भी धूप हो रहा है वहां। આથી આચાર્યશ્રીની સંમતિથી તો આચાર્યશ્રીની સંમતિથી તે ચોકડી ખોદી નાખી. बोलते वो चौकड़ी को ही निकाल कर दो ताकि न रहे बांस, न बजे बांसुरी, कोई ऐसी तरह से पांव पड़े ऐसा वैसा होए नहीं, चौकड़ी ही नहीं उधर।
આ વાતની ગામમાં નાગર હરિભક્તોને જાણ થઈ। और गांव के नागर हरिभक्तों को मारा, और वो चौकड़ी जिसने खोदा ना आचार्य महाराज के जो भी थे उसका हाथ सड़ गया। इतना ये द्रोह करने का परिणाम है। खाली उसने तो वो चौकड़ी खोदने को गए तो पहले बोला कि आप ये चौकड़ी को पहले आप खोद, खोदने का पहला તમે मारो, <laughs> नहीं तो सब बोलेंगे आप लोगों ने खराब कर, ये कर दिया।
પેલો કુંવરો તો મારો
તો આ વાતની ગામમાં નાગર હરિભક્તોને જાણ થઈ એટલે મોટા માધવરાય આદિ સર્વ નાગર મંડળ મંદિરના ચોકમાં આવીને હાકલ પાડીને બોલ્યા।
કોણ ગુણો
और नागर हरिभगत वो कभी स्वामीनारायण में मानने वाले नहीं थे, मगर गुणातीतानंद स्वामी का वर्तन देखा, गुणातीतानंद स्वामी को ये समझे कि ये साधु सत्य है, ऐसा उसके दिल में गुण हो गया था कि ऐसे गुणातीतानंद स्वामी सामान्य साधु नहीं है।
માણસ સાચો છે.
इतना पूरा महिमा बत-, वो जीव में बैठा था। तो उसने सब आए, સ્વામીની પ્રસાદીની એકલી ચોકડી ખોદાવે જાય એમ નથી। बोलते स्वामी की चौकड़ी अगर खु-, खलास कर दोगे तो उनका महिमा कम होने वाला नहीं है।
બધા દોગે
એ તો આખું મંદિર, ધર્મશાળા અને હવેલીનો પાણે પાણો, લાકડે લાકડું ને નળીએ નળિયું સ્વામીની પ્રસાદીના છે।
જાઓ,
<laughs> आपको खोदना है तो पूरा सब निकाल दो। અને આ ભૂમિ સર્વે સ્વામીના ચરણથી અંકિત થયેલ છે। जूनागढ़ में स्वामी 40 साल रहे हैं, तो ये पूरी जूनागढ़ की धरती ગુણાતીતાનંદ સ્વામી કે પાँव से અંકિત હુઈ है। માટે સ્વામીની પ્રસાદી કાઢી નાખવી હોય તો એ સર્વ પાયા સહિત ખોદાવીને વેરાવળના દરિયામાં નાખો।
બધું જ પાડો, જાઓ,
હમ. આવા આકરા વચનો સાંભળીને સંત હરિભક્તો સૌ ચૂપ થઈ ગયા।
જગાઈ ગયા.
માધવરાય ભાઈ તો કહેવા લાગ્યા કે અમે તો નાગર કહેવાઈએ અને કોઈના પણ શિષ્ય થઈએ એવા નથી। ये मूल अक्षर का प्रताप, ऐसे गुणातीत संत के संबंध में आने का प्रताप। वो नागर बोलते हैं कि हम तो ऐसी तरह से शिष्य हुए ऐसे नहीं है, પણ અમને તો ગુણાતીતાનંદ સ્વામીએ સત્સંગી કર્યા છે। ગુણાતીતાનંદ સ્વામીને हमको સત્સંગી બનાયા है। મંદિર, દેવ, આચાર્ય અને સંતનો મહિમા સમજાવ્યો છે। તે સ્વામીના રૂવાડા જેવા નથી, એવા સ્વામીની ચોકડી ખોદી સ્વામીની પ્રસાદીનો નાશ કરી મોટાના દ્રોહમાં ઉતરવા તૈયાર થયા છો। और आप गुणातीतानंद स्वामी की रुवाड़े के बराबर नहीं है।
एक, एक बार ये बहुत बड़ी बात है, हमें हम, हम कहाँ है वो हमको मालूम होना चाहिए और दूसरे हमसे बड़े हैं उतना समझना चाहिए। तो हम उनके बारे में नेगेटिव कभी नहीं बोलेंगे। जब तक हम नेगेटिव बोलते हमको मालूम नहीं है, मगर अनजाने में भी वो द्रोह होता है। एक बार काका जी के साथ अश्विन भाई जा रहे थे और काका जी ने कुछ हरिभाई साहब के उसके बारे में कुछ ऐसी बात चलती होगी तो अश्विन भाई ने थोड़ी टापसी पूरी, तो काका जी ने उसको बोला आप उनके जैसे हो, आपकी उनकी जैसी स्थिति हुई है तो बात करो।
તો વાત
तो हमारी स्थिति कहाँ तक है वो हमें पता चलना चाहिए। तो हम किसी की नेगेटिव के बारे में बोलेंगे ही नहीं, भाई हम तो यहाँ है अभी।
મારા ઠેકાણાથી એને ક્યાં કહું?
તો દ્રોહમાં ઉતરવા તો હા ખોદી સંતનો મહિમા સમજાવે ને સ્વામીના રૂવાડા જેવા નથી એવા સ્વામીની ચોકડી ખોદી પ્રસાદીનો નાશ કરી મોટાના દ્રોહમાં ઉતરવા તૈયાર થયા છો. આવા પક્ષના વચનો સાંભળીને બધાએ નાગર મંડળને માંડ માંડ સાથ પડ્યું. પછી માધવરાયે ધીમેથી કહ્યું કે વડતાલવાસી, ગોપીઓએ ઉદ્ધવજી પ્રત્યે કહ્યું છે, वो उसमें कितना जोम था, कितना ये था, महिमा की दृष्टि होएगी तो क्या होएगा, हमें पता ही नहीं है हम किसके संबंध में है, किसका, हाँ, किसका हमने सेवन किया है।
છક હોવો જોઈએ, અમલ હોવો જોઈએ, અમલ.
તો ગોપીઓએ ઉદ્ધવજી પ્રત્યે કહ્યું કે હે વીરા, અમારો દેહ પડી જાય અને ક્યાંય અમારા હાડકાની નળી પડી હોય અને તેની વાંસળી કરીને કોઈ વગાડે ને તો તે પણ કૃષ્ણ કૃષ્ણ કહેશે, તો અમારી જીવા બીજું કેમ બોલે?
વાહ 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 વાહ.
हमारा देह निकल जाएगा तो हमारी हड्डी रहेगी, उनकी अगर बांसुरी बनाई जाए तो वो, वो हड्डी भी बांसुरी के सुर में भी वही आएगा, कृष्ण कृष्ण।
પૂજ્ય ગરદનમાં કાન કાન કાન.
तो अभी तो हम जिंदा है तो और दूसरा क्या बोलेंगे? તેમ અમે નાગર રજોગુણીને સર્વ અમલદાર કહેવાઈએ. तो बोलते हम भले रजोगुणी है, એડમિનિસ્ટ્રેટર है, सब कुछ है, પણ અમારો દેહ કોઈ પરદેશમાં પડી જાય ત્યાં અમારા હાડકામાંથી જો સૂર નીકળે તો તે પણ સહજાનંદ સ્વામી સર્વોપરી ભગવાન અને ગુણાતીતાનંદ સ્વામી મૂળ અક્ષરધામ છે એમ બોલશે.
એડમિનિસ્ટ્રેટર હે. બોલો, અક્ષર પુરુષોત્તમ કી જય.
और कुछ नहीं बोलेंगे। कितना गुણાतीतानंद स्वामी के संबंध में होके कैसी प्राप्ति करी।
એ સ્વામી
આંટે એક ચોકડી ખોદીને નાખી દ્યો, એથી સ્વામીની પ્રસાદીનો નાશ નહીં થાય. આવા આકરા વેણ સાંભળીને સૌના મોં ઝાંખા થયા. વ્યવહાર કુશળ કોઠાળીએ એમની સમજણની ખૂબ પ્રશંસા કરી અને કહ્યું કે તમે સમજો છો, સર્વ સમજો છો તેમ સમજો છો, જેમ સમજો છો તેમ જ તમારે સમજવાનું છે. કોઈ અણસમજુના કૃત્ય સામે જોઈને ઉતાવળા ન થવું. પછી તો એ વાત એટલેથી જ અટકી ગઈ. कहने का मतलब ये है कि हाँ हाथ हाथ सड़ गया वो।
आगे तो इतना बाबू अच्छा हाथ मारे का हाथ सड़ गया, સડી ગયો હાથ.
तो इसी तरह से कहना ये था मेरे को कि ऐसे गुणातीत संत के संबंध में आने से इतना बड़ा मगर वो महात्मा, नागर ने ऐसा महात्मा समझा कि भाई ये गुणातीतानंद स्वामी सामान्य नहीं है, वो बहुत बड़े हैं। तो हमें आज ये, ये अक्षर मत का जो भी ये सब हुआ उसके पीछे जो रहस्य है वो यही है कि हमें ऐसा अक्षर रूप होना है। और वो स्वामीनारायण भगवान ने मूल अक्षर ब्रह्म को पृथ्वी पे मानव रूप में अपने साथ लाके हमारे लिए वो एकदम मार्ग इजी कर दिया। और दूसरा वरदान ये दिया कि ऐसे गुणातीत संत उनके साधर्म्य को प्राप्त किए हुए वो पृथ्वी पे अखंड रहेंगे और ऐसे एक हो गए, ऐसे नहीं अनंत हो गए, अनेक हो गए। और ऐसे मुक्तों के संबंध में आने से आप उनके रूप बन सकते हो, उत्तरोत्तर आगे आगे बढ़ सकते हो। तो ऐसा जो हमेरा ये ज्ञान है, हमारी जो ये समझ है, वो ये उत्तम समझ है, ये अक्षर मत की। क्योंकि स-, आज तक स्वामीनारायण भगवान तक कोई ऐसा जो भी मत बताया वो मत का मूर्तिमान स्वरूप कोई नहीं। और स्वामीनारायण भगवान ने गुणातीतानंद स्वामी ने प्रकरण पहला की पहली बात में बोला कि ભગવાન તો પોતાનું અક્ષરધામ પાર્ષદ ને સમગ્ર ઐશ્વર્ય તે લઈને પધાર્યા છે, તે એવા ને એવા જ છે, એમાં કાંઈ બાકી નથી. અને એમ સમજાય તો જીવ બીજી રીતનો થઈ જાય, मगर वो समझने में किधर भी कचास रहती है। और वो समझने में कचास इसलिए रहती है कि वो डायमंड का वैल्यू हम थोड़ा कम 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 समझते हैं। वो अक्षर ब्रह्म अक्षर के साधर्म्य में पड़ा के संबंध में आए तो अनंत हो सकते हैं। ऐसी जो बात है वो स्वामीनारायण भगवान ने एस्टेब्लिश करने के लिए कितना दाखला किया। जब भी स्वामीनारायण, स्वामीनारायण भगवान स-, नीलकंठ वर्णी के रूप में जा रहे थे हिमालय में, तो हिमालय साक्षात आया स्वामीनारायण भगवान के पास और बोला कि स्वामी आप इतना क्यों कष्ट उठाते हो, इतना दिन से आपने खाना नहीं खाया, कुछ खाने को नहीं मिला। साक्षात हिमालय आया फ्रूट देने के लिए।
कोई किसी को कुछ समझना नहीं है महिमा बोलते हैं। कोई आपको स-, इतने अवतार आ गए मगर किसी ने ऐसा कुछ अभी तक समझा नहीं है, बहुत जूझ लोगों ने समझा है बोलते हैं। आप इतना कर-, कठिन तपश्चर्या वगैरह सब करके क्या होएगा? तो स्वामीनारायण भगवान ने बोला ये टाइम मैं मेरे साथ मेरा रहने का धाम मूल अक्षर मूर्ति वो साथ में लाया हूँ मूर्तिमान, और इसलिए ये टाइम अनंत मुक्त मीन्स अनंत मनवारों भर के हमें सबका मूल अज्ञान टालना है। और ये बात को आज हम देखते हैं कि स्वा-, तो अभी तो दो सौ अढ़ाई सौ साल हुआ है, तो भी इतना सारा स्वामीनारायण संप्रदाय का इतनी ये बात का जो ये एस्टेब्लिशमेंट हुआ है वो और तो कितना आगे बढ़ेगा। अभी तो इतने स्वरूप है, अभी स्वरूप गिनने में भी हमको थक जाते हैं, इतने हैं तो भी <laughs> तो और होएगा तो क्या होगा। मगर ऐसा बोलते हैं ना कि एक एक संत के पास एक एक लाख आदमी फिरे, इतना सत्संग करना है और पूरी दुनिया को स्वामीनारायण भजाना है, तो कितना स्वरूप चाहिए? एक के पीछे एक लाख खाली मिनिमम गिनो, छह अबज के डिवाइडेड बाय वन लाख है, छह हजार तो स्वरूप જોઈએ ને।
દુનિયા, પૂરી દુનિયા, પૂરી દુનિયા. છ હજાર આપણે ત્રણ થાકી જઈએ. છ હજાર સ્વરૂપ આવી જાઓ. સ્વરૂપોની શિબિર. સમયો.
नहीं, मीन्स इतना प्रसार है और इतना पावर ये हो रहा है, तो हम तो बहुत बहुत भाग्यशाली है।
યસ યસ.
महाराज, स्वामी, काका जी, पप्पा जी, सभी गुणातीत स्वरूपों हमें इसी तरह से बल दे और हम सच्चे अर्थ में ये गुणातीत संत को पहचाने, उसका ऐसा महात्मा समझे कि ताकि हम उसके रूप हो जाए। महात्मा समझने के बिना और कोई साधन ही नहीं है कि उसके रूप होने का। वही साधन एकदम ही, और क्या साधन करोगे? काका जी वो बोल रहे थे, आप क्या करोगे? दृढ़, अति दृढ़ वैराग्य, अति दृढ़ धर्म, ऐसा सब बताया है वो अपना उसमें नहीं, अस्खलित मंगल कृपा धारा में। तो बोलते बाप रे बाप, ये तो हो ही नहीं सकता है, मगर ये हो सकता है ऐसे गुणातीत संत का महिमा हमारे जीव में दृढ़ हो जाए, ऐसे पूर्ण पुरुषोत्तम नारायण सर्व अवतार के अवतारी ये मानव रूप में हमारे पास आए, ये पृथ्वी पे आए और ऐसे संत की भेंट दी, तो हम उनका जितना भी महात्मा बढ़ता रहे हमारे अंतर में, इसके लिए ऐसे भगवान भक्तों की सेवा दी है।
वाह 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 वाह।
वो एकदम इजी मार्ग है सेवा। और ऐसे महात्मा से सेवा करते हैं, करने से हम उनके रूप बन जाएंगे। तो ऐसा हम बने और सच्चे अर्थ में सत्संग की और ऐसे गुणातीत स्वरूपों के अंतर में हास दे, यही प्रार्थना सहजानंद स्वामी महाराज की।
पूर्णाहुति જે ગુણાતીતાનંદ સ્વામીની કરીએ ને वो करता।